हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे शेयर के दो स्टॉक्स के बारे में। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो दो स्टॉक्स निकल के आते हैं जो कि बहुत अच्छा खासा परफॉर्म कर सकते हैं आने वाले कुछ टाइम के अंदर अंदर। एक है IRFC और एक है IRCTC। दोनों ही शेयर के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। स्पेशली अगर आप देखोगे IRCTC के लिए एक बहुत बड़ी खबर है जो कि कोई बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नज़र नहीं आती है। IIFL की तरफ से एक रिपोर्ट जारी करी गई है जिसमें बहुत बड़े-बड़े खुलासे किए गए हैं और यहाँ से जो IRCTC है उसका बहुत ही कम टारगेट बताया गया। मैं डायरेक्टली बता देता हूँ, तो बहुत ही कम टारगेट बताया गया, उसके पीछे के रीजंस भी बताए गए हैं। वहीं अगर IRFC के बारे में बात करें तो सरकार की तरफ से जो बजट आने वाला है फर्स्ट ऑफ फेब को, उसमें धमाका हो सकता है, शेयर यहाँ से परफॉर्म कर सकता है। क्वार्टर थ्री पर भी बड़ी अपडेट है, तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपसे जस्ट एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिए और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात कर लें IRFC के बारे में, तो आपको पता ही है कि जो IRFC है वो यहाँ पे काफ़ी दिनों से जो लोअर साइड के रिटर्न्स है वो बना के दे रहा है। अभी तक इसमें कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं आया है। फ्राइडे की क्लोजिंग भी अगर आप देखोगे तो कुछ यही सीन से यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि IRFC में आपको फिर से गिरावट ही देखने को मिली थी। तो ओवरऑल जब से ये जो शेयर है IPO जब से इसका आया तब से इसने कुछ भी अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। लेकिन जिस अकॉर्डिंग इसके फंडामेंटल्स हैं वो बहुत कुछ यहाँ से बयां करते हैं कि आने वाले टाइम में जब भी एक बड़ा मूवमेंट होगा तो शेयर अच्छा परफॉर्म कर सकता है। लेकिन केवल फंडामेंटल के बेसिस पे हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये शेयर आपको रॉकेट बनते हुए दिखाई देगा। लेकिन कुछ यहाँ पे सिनेरियो हैं जो यहाँ पे एक पॉजिटिव एस्पेक्ट क्रिएट करने के लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल नज़र आते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, मैं यहाँ पे आपको पिछले दो क्वार्टर के इसके रिजल्ट्स दिखा रहा हूँ। सबसे बड़ी बात जो निकल के आती है वो ये है कि हर एक क्वार्टर में आपको इसका जो प्रॉफिट है, इसका जो रेवेन्यू है वो इंक्रीज होते हुए नजर आता है, और वो भी काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज के साथ, जो कि हर एक कंपनी के साथ नज़र नहीं आता है। हर एक कंपनी आपको कंसिस्टेंसी नहीं दिखा पाती, लेकिन IRFC आपको ये दिखाते हुए नजर आती है। तो यहाँ पे आप देख ही पा रहे होगे इसकी दोनों चीज़ें आपको बहुत हद तक इंक्रीज नज़र आती हैं, चाहे हम इनकम के बारे में बात कर लें या फिर हम इसके रेवेन्यू के बारे में बात करें। प्लस तीसरी चीज़ जो सबसे ज़्यादा पॉजिटिव माहौल क्रिएट करती है वो ये है कि डिविडेंड इतना ज़्यादा अच्छा प्रोवाइड कराती है कि अगर आप देखोगे सेक्टर में तो one of the best company निकल के आ जाती है डिविडेंड के लिए। तो ये कुछ चीज़ें निकल के आती हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डायरेक्टली अपडेट पे चलते हैं। अपडेट ऐसी निकल के आ रही है, आपको ऑलरेडी पता भी होगा कि जो फर्स्ट ऑफ फेब को जो बजट आने वाला है उसमें अगर आप देखोगे तो सरकार पूरी तरीके से प्लान बना चुकी है कि इस बार का जो बजट होगा उसमें सबसे ज़्यादा एलोकेशन रेलवे सेक्टर में किया जाएगा। पिछली बार के कंपैरिजन में करीबन 20% ज़्यादा यहाँ पे एलोकेशन देखने को मिलेगा। यानी कि अगर 100 रुपये पिछली बारी लगाए गए तो इस बारी 120 रुपये दिए जाएंगे रेलवे सेक्टर को, तो डेफिनेटली जो भी बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं उसकी फाइनेंसिंग आपको IRFC करते हुए नजर आने वाला है। और डेफिनेटली अगर आप यहाँ पर देखोगे चांसेस निकल के आते हैं कि IRFC एक अच्छा खासा मूवमेंट बजट के बाद दिखा सकता है। जो मुझे यहाँ पे कंडीशन लगती है, जब तक ओएफएस नहीं आएगा तब तक इसमें बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं आएगा और मेरे ख्याल से आने वाले तीन से पाँच महीने के बीच में आपको ओएफएस भी देखने को मिल जाएगा। स्टार्टिंग में थोड़ी सी गिरावट होगी, लेकिन चांसेस ये हैं कि शेयर यहाँ से अच्छा खासा मूवमेंट दिखा सकता है। तो ये तो होगी पहली अपडेट। दूसरी अपडेट अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे जो भी इसके कॉर्पोरेट एक्शंस हैं या फाइनेंशियल एक्शंस हैं, उसमें अगर आप लास्ट देखोगे तो फर्स्ट ऑफ नवंबर 2021 देखने को मिला है। अब इसके Q3 की रिजल्ट एग्जैक्ट तो निकल के नहीं आई है, लेकिन चांसेस जो निकल के आ रहे हैं वो ये है कि यहाँ से आपको फर्स्ट ऑफ फेब से कभी भी, यानी फर्स्ट ऑफ फेब के बाद कभी भी आपको IRFC के रिजल्ट्स देखने को मिल सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव नजर आएंगे मेरे ख्याल से। एक्सपेक्टेशंस काफ़ी हद तक ज़्यादा है, प्लस डिविडेंड की एक्सपेक्टेशंस भी है। कुछ लोगों को यहाँ पे बोनस की एक्सपेक्टेशंस भी है, लेकिन वो मेरे अकॉर्डिंग बहुत कम है। डिविडेंड हो सकता है ये कंपनी आपको प्रोवाइड करा दे। तो ये कुछ मेजर अपडेट्स थी जो कि IRFC के लिए निकल के आ रही थी। अब हम यहाँ पे बात करें IRCTC के बारे में, तो IRCTC का फ्राइडे का माहौल जो रहा बहुत ज़्यादा नेगेटिव था, बहुत बड़ी गिरावट भी आपको देखने को मिली थी और करीबन करीबन आठ के आसपास यानी कि 863 पर आपको ये शेयर क्लोजिंग देते हुए नजर आया था। फंडामेंटली ये भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, बिजनेस वाइज बहुत स्ट्रॉन्ग है, लेकिन जब से इसका जो स्प्लिट हुआ है उसके बाद से शेयर आपको परफॉर्म करते हुए नजर नहीं आ रहा है। IIFL की एक रिपोर्ट जो निकल के आई वो और ज़्यादा नेगेटिव माहौल क्रिएट कर रही है। मैं डायरेक्टली आपको रिपोर्ट पे ले चलता हूँ। यहाँ पे आपके सामने रिपोर्ट है, IIFL ने क्या इस पे रिकमेंडेशन दी है, बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए, टारगेट्स भी दिए हैं उन्होंने साथ के साथ, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले अब हम यहाँ पे आगे रिपोर्ट में बढ़ें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि IIFL के 2022 के व्यू पॉइंट के माने अगर हम यहाँ पे देखें तो IRCTC जो टॉप सेलर है उसमें आपको नज़र आ रहा है IIFL के थ्रू, यानी कि IIFL ने इस पे डायरेक्टली सेलिंग की रिकमेंडेशन दे दी है। उसके पीछे के कुछ रीजंस भी बताए हैं। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो इन्होंने बताया बिल्कुल भी फेवरेबल नहीं है। यहाँ पे अगर हम देखें तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आगे आपको रिपोर्ट में देखने को मिलने वाली है। सबसे पहला रीज़न इन्होंने जो बताया है, एक बारी आपको अगर याद होगा तो IRCTC में एक बहुत बड़ी न्यूज़ आई थी, तब से मा-, माहौल जो है वो नेगेटिव क्रिएट हुआ था कि जो IRCTC है वो अपने जो रेवेन्यू है उसका 50% गवर्नमेंट के साथ शेयर करने वाली है। उसके बाद इम्प्लीकेशन तो नहीं हो पाया था, लेकिन गिरावट बहुत ज़्यादा हुई थी। तो IIFL ने ऐसा बोला है कि ये जो स्टेप लिया गया था जो एग्जीक्यूट नहीं हो पाया था वो कभी ना कभी तो होगा और वो एक नेगेटिव माहौल क्रिएट करेगा शेयर होल्डर्स के लिए, जिसकी वजह से गिरावट के चांसेस इस पर्टिकुलर स्टॉक में बहुत हद तक इंक्रीज हो जाते हैं।
और सेकंड रीजन जो उन्होंने बताया वो ये है कि जिस अकॉर्डिंग प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, या फिर अगर आप देखो तो बहुत सारी नई नई ट्रेन आ रही हैं जो कि IRCTC हटकर हैं, तो वो भी यहाँ पे जो प्रॉपर मोनोपोली थी IRCTC की कम होते हुए नजर आएगी, जिसकी वजह से भी अगर आप देखोगे तो बहुत हद तक चांसेस हैं कि शेयर जो है वो यहाँ से आपको नेगेटिव मूवमेंट दिखाए। एक और रीज़न बताया है जो कि मेरे अकॉर्डिंग बिल्कुल भी वैलिड नहीं है, आप लोग ज़रूर बताइएगा क्या आपके अकॉर्डिंग ये वैलिड रीज़न है या फिर नहीं। न्यूज़ आपके सामने है, इन्होंने बोला है कि अगर हम यहाँ से देखें पिछले साल में तो कब करीबन 13% CAGR witness किया है एयरलाइंस इंडस्ट्रीज़ ने, और इंडियंस का अगर हम झुकाव देखें तो एयरलाइंस की तरफ ज़्यादा है in comparison to railway sector, मतलब बढ़ता जा रहा है। तो यहाँ से उन्होंने ये भी बताया कि रेलवे की डिमांड भी कम होने वाली है और एयरलाइंस की डिमांड बढ़ने वाली है, जो कि मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता है, चाहे कितनी भी डिमांड इंक्रीज हो जाए, लेकिन इंडिया में मेरे ख्याल से हमेशा जो मेन मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन रहेगा वो रेलवे सेक्टर ही, यानी कि रेलवे ही रहने वाला है। आपके अकॉर्डिंग क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, मुझे भी एक आइडिया लग जाएगा। तो ये कुछ रीजंस दिए हैं उन्होंने जिसके अकॉर्डिंग इन्होंने बताया कि आपको सेल कर देना चाहिए। आप डायरेक्टली टारगेट पे आ जाते हैं कि टारगेट क्या दिया है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो IIFL के थ्रू जो टारगेट बताया गया है 745 का टारगेट है आने वाले 12 महीने के अंदर अंदर। यानी कि अगर आप देखोगे तो IRCTC इनके अकॉर्डिंग यहाँ से अपसाइड मूवमेंट तो नहीं दिखाएगी, लेकिन डाउन साइड मूवमेंट जरूर दिखा सकती है और 745 के टारगेट्स जो हैं वो आपको दिखाते हुए नज़र आने वाले हैं। तो ये एक बड़ी रिपोर्ट है जो काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव माहौल भी क्रिएट कर सकती है मेरे अकॉर्डिंग मार्केट में IRCTC के लिए। आपको क्या लगता है रिपोर्ट में दम है या फिर नहीं, रीजंस जो दिए हैं वो वैलिड हैं या फिर नहीं, कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।